नमस्कार, जोहार। स्वागत है आपका दूरदर्शन में। मैं हूँ आपके साथ श्वेता। भारतीय लोकतंत्र में लोग अपने मत अधिकार का प्रयोग कर सरकार का चयन करती है और सरकार लोगों के कल्याण के लिए कार्य करती है। और इस लोकतंत्र के महापर्व 2024 इलेक्शन का ऐलान हो चुका है, जो 19 अप्रैल से लेकर 1 जून तक सात चरणों में चलने वाली है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इस वर्ष कुल मतदाताओं की संख्या 96.88 करोड़ है, जिसमें ज़्यादातर युवाएँ शामिल है। अगर बात करें फर्स्ट टाइम वोटर्स की तो उनकी संख्या 1.85 करोड़ है। और इन्हीं फर्स्ट टाइम वोटर में से दो फर्स्ट टाइम वोटर आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं, जिनके साथ हम 2024 इलेक्शन पर कुछ चर्चा करने वाले हैं। तो कृति और सुभोजीत, आपका स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
नमस्ते।
नमस्कार।
नमस्कार। सुभोजीत, फर्स्ट टाइम वोटर्स के अंदर एक्साइटमेंट और जोश दोनों देखने को मिलता है, तो आप कितने एक्साइटेड हैं?
मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ वोट को लेकर, क्योंकि ये मेरा पहला टाइम है। मैं फर्स्ट टाइम वोट करने जा रहा हूँ। मुझे बहुत खुशी है कि मैं अपने देश की सरकार को चुनने का अधिकार मुझे मिला है और मैं चुन सकता हूँ अपनी मनपसंद सरकार।
आप कितनी एक्साइटेड हैं?
मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। ये मेरा फ़र्स्ट टाइम वोट होगा और जब मैं छोटी थी तो मैंने हमेशा देखा था मेरे मम्मी पापा जब वोट देकर आते थे तो उनके हाथ पे एक निशान रहता था और मैं उसे देखकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होती थी क्योंकि मुझे भी वो निशान अपने हाथों पे चाहिए था। उस समय तो ये बचपना था और मुझे बस ये निशान को लेकर एक्साइटमेंट था, लेकिन जैसे जैसे मैं बड़ी होते गई अब मुझे समझ में आया है कि उस निशान का क्या अहमियत है। वह एक निशानी है जो हमें इस लोकतंत्र के इस महापर्व से जुड़े होने की एक निशान हमें देता है, हमें एक सिग्निफिकेंस देता है कि हम भी इसके पार्ट बने हैं। और मैं भी आगे जाकर वोट करूँगी, जब जब मैं वोट करने जाऊँगी तो इसकी फ़ोटो खींच कर ज़रूर मैं अपने सोशल मीडिया पे पोस्ट करूँगी और अपने लोगों, अपने दोस्तों को भी दिखाऊँगी कि मैं कितनी एक्साइटेड थी।
कृति, मेरी भी कहानी ऐसे ही है। जब मैं फर्स्ट टाइम वोट डाल रही थी तो मैं भी बहुत ही एक्साइटेड थी, वो भी इसलिए कि मुझे निशान चाहिए थी। लेकिन उस टाइम मुझे उतना अवेयरनेस नहीं था, लेकिन अब जब मैं सेकंड टाइम देने वाली हूँ तो मेरे अंदर बहुत ही अवेयरनेस आई है, क्या सही है क्या गलत है, और जो पिछली बार जो मैंने गलती की थी वो इस बार नहीं दोहराना है, क्वालिटी देख कर चूज़ करना है।
हमने कुछ अन्य फर्स्ट टाइम युवा मतदाताओं से भी बातचीत की और ये जानने का प्रयास किया कि मतदान को लेकर उनकी क्या सोच है।
मतदान एक प्रक्रिया है लोकतंत्र में चुनाव करने की। इससे हमें सही फैसला डिसीज़न मेकिंग का करने का मौका मिलता है। तो मेरे जितने भी यूथ हैं, मैं उनसे कहना चाहूँगी कि आप अपना फैसला सोच समझ कर करें। मैं भी एक फ़र्स्ट टाइम वोटर हूँ तो मैं भी इस बार वोट करूँगी और अपना डेमोक्रेसी को और मज़बूत बनाऊँगी।
मैं अठारह वर्ष का हो गया हूँ और मैं इस बार वोट दूँगा और मैं अपने साथ साथ अपने फैमिली के जो सदस्य हैं, मेरे माता पिता, भैया, बहन, जो भी है, सबको मैं वोट देने के लिए प्रभावित करूँगा।
वोट सामने है तो मैं इस बार वोट देने ज़रूर जाऊँगी और मैं आशा करती हूँ कि आप लोग भी जाएँ और अपने घर वालों को सबको बोलें कि वो लोग भी जाएँ। वोट देना मस्ट है इस बार और हर बार कि ताकि हम लोग अच्छा चुनाव कर सकें, वोट देना बहुत ज़रूरी है।
मैं इस बार ज़रूर वोट देने जाऊँगा और मैं अपने परिवार को भी सभी को वोट देने के लिए कहेंगे।
वोटर लिस्ट में आ गई है और मैं वोट देने भी जाऊँगा और घर में सभी सदस्यों को, मम्मी पापा को भी वोट देने के लिए और गाँव के आसपास के सभी जनों को वोट देने के लिए प्रेरित करूँगा।
इस बार मेरा दूसरा मतदान है। जब पहली बार मैंने मतदान किया था उस वक्त मुझमें समझ थोड़ी सी कम थी कि कैसे क्या प्रक्रिया होती है और कैसे किन ज़रूरतों का ध्यान रखना चाहिए हमें, ठीक है। तो मैं आप सबसे ये कहना चाहती हूँ ना कि पहली बार वोट देना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उस वक्त ही हमें समझ में आता है कि हमें किन किन बातों का ना ध्यान रखना चाहिए। क्योंकि जब आप दूसरी बार वोट देने जाओगे आप बहुत ही ज़्यादा क्लियर रहोगे और अपने सोच को बहुत अच्छे से समझ के आगे आप चुन सकोगे कि आपको किसे अपने वोट से चुनाव करना है। तो मैं आप सबको यही कहना चाहूँगी कि प्लीज़ जो हमारी एक देश की प्रक्रिया होती है उसमें आप शामिल हो और वोट करें, क्योंकि हमारे एक वोट से, हमारे एक डिसीजन मेकिंग से हमारे देश को बहुत अच्छा हमारे देश का बहुत अच्छा हो सकता है और हमारे देश का विकास हो सकता है। तो प्लीज़ आप वोट करें।
सुवजीत, युवाओं के लिए मतदान कितना महत्वपूर्ण है?
युवाओं के लिए महत्व मतदान बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि युवा वर्ग सबसे ज़्यादा इस देश में वोटर्स है, तो उनका पर्सपेक्टिव रखना और पार्टिसिपेट करना इस मतदान में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। युवा देश का भविष्य है।
कृति, युवाओं के लिए मतदान कितना महत्वपूर्ण है?
युवाओं के लिए मतदान बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये हमारा ना ही सिर्फ एक राइट है बल्कि हमारी एक ड्यूटी भी है कि हम वोट करें। सरकार हमें इसके लिए छुट्टी भी देती है तो ये लोग ये बहाना नहीं बना सकते हैं कि हमें वोट देने के लिए टाइम नहीं मिला। दूसरा बात कि वोटिंग करने से अगर हम वोट नहीं करते हैं तो फिर आगे जाकर जो भी सरकार आती है हमें कोई हक नहीं रहेगा कि हम उसकी बुराई कर सकें या हम उसमें कमियाँ निकालें। जैसे कि अगर मैं अपने दोस्तों के साथ कहीं खाने जाती हूँ, अगर हम पाँच दोस्त हैं तो हम सबको ये मौका मिलता है कि हम अपने, हमें जो खाना है, हमें जो पसंद है, हमें, हम वो बता सकें कि अगर मुझे कुछ खाना है तो मैं उसके बारे में बोलूँ। अगर मैं वो नहीं बताती हूँ तो वो जो भी मंगवाते हैं, मुझे ये कोई हक नहीं है कि मैं उसमें कमी निकाल सकूँ या मैं ये कहूँ कि मुझे ये नहीं खाना, क्योंकि मुझे ये राइट मिला था कि मैं वहाँ बोल सकूँ और मैंने बोला नहीं। वैसे ही अगर मुझे वोटिंग का राइट मिला है और मैं वोट नहीं करती हूँ तो मुझे कोई हक नहीं है कि मैं बोलूँ कि जो सरकार है वो आई है वो ख़राब है या उसने ये नहीं किया वो नहीं किया, क्योंकि मुझे ये अधिकार मिला था और मैंने खुद ही अपने राइट का यूज़ नहीं किया।
शुभोजीत, फर्स्ट टाइम वोट देने वाले युवा वोटर्स की भूमिका काफ़ी अहम होती है। वे देश के भविष्य हैं तो उन्हें चूज़ करना है किसे लाना है किसे नहीं। आपका इस पे क्या कहना है?
युवा देश का भविष्य है। यह एक बहुत ही ज़िम्मेदारी वाला कार्य है कि वो घर से निकल कर वोट करें। उन्हीं के ऊपर है कि वो कौन से अपने मनपसंद की सरकार को लाए और अपने मुद्दों, अपने जो प्रॉब्लम्स है वो सारे बताकर उनको, उनका हल निकाले। तो ये बहुत ज़रूरी है कि सारे युवा एक साथ जुटकर इस लोकतंत्र के सबसे बड़े महापर्व वोट में अपना पार्टिसिपेशन दिखाएँ।
कृति, युवाओं को लगता है वोट डालना बड़ों का काम है और उनके पास तो पूरी उम्र पड़ी है वोट डालने के लिए और उनका एक वोट ना डालने से क्या हो जाएगा। तो आपके हिसाब से आपका एक वोट डालने से क्या बदलाव आ सकता है सोसाइटी में?
जैसा कि हम जानते हैं, बूंद बूंद से सागर भरता है, वैसे ही हर एक वोट की अपनी कीमत है, अपनी अहमियत है। As we know every vote counts. तो वोट डालना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर हम वोट नहीं देते हैं, जैसे मैंने कहा कि हमें कोई हक नहीं बनता उसके बाद हम आने वाली सरकार की बुराई करें। जब हमें ये मौका मिला है तो हमें इसका उपयोग करना चाहिए। और जैसा कि हम देखते हैं कि कभी-कभी जो उम्मीदवार खड़े हैं वो एक या दो वोट से हारते या जीतते हैं, तो ये हमारा हक है, ये हमारा अधिकार है, ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम वोट दें, आगे बढ़ें, अपने घरों से निकलें और अपने लिए अपनी पसंद की सरकार चुनें जो हमारे एक्सपेक्टेशंस, जो हमारे नीड्स है उसको फुलफ़िल कर सके और एक अच्छी इंडिया को आगे बढ़ा सके, आगे ले जा सके, इंडिया में ग्रोथ हो, डेवलपिंग से डेवलप्ड नेशन जल्दी जल्दी जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी इंडिया बने।
शुभोजीत, आपका एक वोट डालना कितना फ़र्क करता है?
मेरा एक वोट बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे कि आप जानते हैं कि हर एक वोट गिनाता है, एवरी वोट काउंट्स। एक वोट से अच्छी सरकारें बन भी सकती है और अच्छी सरकारें गिर भी सकती है। तो इसीलिए कभी भी ये नहीं सोचना है कि ये एक वोट से, मेरा वोट से क्या होगा, बहुत कुछ होगा। ये एक ज़िम्मेदारी है, ये कर्तव्य है, ये कर्तव्य का आपको पालन करना है और जाके वोट करना है सभी को।
कृति, एक वोट ना डालने से क्या फ़र्क पड़ता है?
अगर हम वोट नहीं देते हैं तो जो भी सरकार आएगी वो या तो अच्छी होगी या तो ख़राब होगी, या तो हम जो चाहते हैं वो करेगी या तो नहीं करेगी। अगर आने वाली सरकार या आने वाले उम्मीदवार जो भी है जो खड़े हुए हैं इलेक्शन में, अगर वो उनके एक्सपेक्टेशंस फुलफ़िल नहीं कर पाते हैं तो फिर उन्हें कोई हक नहीं होगा कि वो उसकी बुराई करें, क्योंकि उन्हें ये ज़िम्मेदारी मिली है और उनका ये राइट है। और सरकार भी इसके लिए जितना हो सके उतना कर रही है। लोगों के जो इलेक्शन कमीशन के लोग हैं वे घर घर जाकर वोटर आईडी कार्ड्स बनवा रहे हैं। सरकार पूरी तरह से जागरूक है और लोग को जागरूक होना ज़रूरी है कि वे अपने अधिकार का जो उनका राइट है उसका पूरा उपयोग करें। अगर वोट नहीं देते हैं तो फिर आगे जाके कुछ भी अगर गलत होता है तो वो कुछ बोल नहीं सकते, या फिर उन्हें किसी तरह का भी दिक्कत हुआ तो वो सरकार की कमी या फिर बुराई नहीं कर सकते, उन्हें कोई हक नहीं रहेगा।
जी, आपने बिल्कुल सही कहा, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, तो क्यों ना हम अपना भागीदारी दें इस महापर्व में। सुभोजीत, इलेक्शन आते ही बहुत सारे कॉलेज स्कूल में देखते हैं वोटर अवेयरनेस को लेकर कार्यक्रम चलते हैं, तो आपके कॉलेज में कुछ ऐसे कार्यक्रम हुए हैं?
जी हाँ, हमारे कॉलेज में इलेक्शन कमीशन ऑफ झारखंड के द्वारा एक कार्यक्रम करवाया गया था, जिसमें कि उनकी टीम ने एक नुक्कड़ नाटक का बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया, जिसमें उन्होंने दिखाया कि कै, कैसे वोट की प्रक्रिया काम करती है और अवेयरनेस भी बहुत अच्छा अवेयरनेस कार्यक्रम करवाया, जिसमें हमारी यूनिवर्सिटी के छात्रों ने खूब बढ़ चढ़ के भाग लिया। उन्होंने एक बहुत ही अच्छा चीज़ हमें समझाया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा एक ऐप लॉन्च करवाई गई है। उस ऐप के थ्रू आप घर बैठे ही अपना वोटर कार्ड बनवा सकते हैं, अपडेट करवा सकते हैं, कुछ भी चेंजेस करवानी है आप वो सारे चेंजेस उसमें करवा सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है गवर्नमेंट के द्वारा कि ताकि आपको कहीं जाके कहीं लाइंस ना लगना पड़े, घर बैठे ही आपका काम हो जाए, घर पे ही आपको वोटर कार्ड मिल जाए और इसके बाद आप जाके वोट कर सकें।
कृति, मेरे टाइम में भी हुए थे, जब मैं कॉलेज में थी, स्कूल में थी, तो वोटर अवेयरनेस को लेकर बहुत सारे कार्यक्रम हुए, ऐसे पेंटिंग, रंगोली, नुक्कड़ नाटक, तो जैसे सुभोजीत ने कहा उनके कॉलेज में भी हुए। तो आप बताइए आपके कॉलेज में क्या कुछ नए और अलग हुए हैं?
मेरे कॉलेज में कुछ दिन पहले इलेक्शन कमीशन के लोग आए थे और उन्होंने एक क्विज़ करवाया था जिसमें हमारे यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया था और उनके क्विज़ के अनुसार जैसा भी जो भी रैंक था उसके अकॉर्डिंग प्राइज़ भी दिया गया था, डिस्ट्रीब्यूट करवाया गया था। दूसरा, मेरा जो वोटर आईडी कार्ड है वो मेरे कॉलेज के थ्रू ही इलेक्शन कमीशन के लोग जब आए थे उन्हीं के थ्रू बना था, मुझे कोई भी अलग से जाकर बनवाना नहीं पड़ा था। इलेक्शन कमीशन के लोग आए थे हमारे कॉलेज में और वह हर क्लास में जाकर हर स्टूडेंट को, स्पेशली जिनके वोटर कार्ड्स नहीं थे, उनसे बोल बोल कर उनका student ID sorry voter ID card बनवाया था। तो जब तक ये प्रोसीजर चल रहा था, वे हर सप्ताह दो लोग, इलेक्शन कमीशन के दो लोग आते थे हमारे कॉलेज में और ninety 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 nine percent बच्चे जिनकी उम्र अठारह से ज़्यादा है उनके voter ID cards election commission के लोगों ने ही बनवाया है। जब हम देख रहे हैं कि हमारे इलेक्शन कमीशन के लोग इतने जागरूक हैं और चाहते हैं कि वोट करें, तो ये हमारा हक है और हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम आगे बढ़कर वोट करें।
सुभोजीत, आपने बता दिया आपके अवेयरनेस कार्यक्रम हुए आपके कॉलेज में, लेकिन वो क्या इनोवेटिव तरीके हो सकते हैं वोटर अवेयरनेस को लेकर?
जी बिल्कुल। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा बहुत सारे कैंपेन्स चल रहे हैं, उनके साइट्स पे भी अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। जैसे कि एक कैंपेन है टर्निंग 18 कैंपेन, इसमें कि ये हमारा अठारहवां लोकसभा चुनाव है, तो इसमें 18 वर्ष के युवाओं को टारगेट किया जा रहा है और उनको अवेयर और जागरूक किया जा रहा है कि वो बढ़ चढ़कर हिस्सा ले इस लोकतंत्र के महापर्व में। दूसरा एक कैंपेन है आपका पुराने किस्से। पुरानों किस्से मतलब कि जो पिछले चुनाव हैं, वो चुनाव के किस्से को उठाकर आज दिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है, जागरूक किया जा रहा है कि देखिए इस प्रक्रिया से इलेक्शंस चलती है, इस सिस्टम से चलता है। तो ऐसे बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा लिए जा रहे हैं और लोगों को जागरूक किया जा रहा है ताकि वो बढ़ चढ़कर वोट में हिस्सा लें।
कृति, आज युवा बहुत ही फास्ट है, लेकिन जब बात वोटिंग की आती है तो पिछले पायदान पे आते हैं, तो इसकी वजह क्या बड़ी वजह हो सकती है? क्योंकि आप एक युवा है तो आप बता सकती है।
जी बिल्कुल, जैसा कि हम देखते हैं युवा में जागरूकता की कमी बहुत ज़्यादा है। वे ये सब चीज़ को ले ये सब चीज़ों को लेकर जागरूक नहीं है। उन्हें समझ नहीं आता कि हमारे एक वोट से क्या फ़र्क पड़ता है। उन्हें समझ इस इसकी अहमियत उन्हें नहीं पता है। दूसरा मैंने जो मैंने पर्सनली देखा है क्योंकि मैं अभी बाहर रहती हूँ, घर से बाहर रहती हूँ, अपने घर से दूर आई हुई हूँ, तो बहुत लोगों को वो जो ऐप है उसके बारे में नहीं कोई नॉलेज नहीं है। तो उसकी वजह से जो स्टूडेंट्स हैं नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट्स घर से बाहर रहते हैं, दूर रहते हैं। तो उन्हें भी लगता है कि एक दिन की छुट्टी मिलती है तो हम जाकर क्या करेंगे, एक दिन में जाना आना मुश्किल है। दूसरा पेरेंट्स भी फोर्स नहीं करते हैं कि उससे उनके आने जाने से उनकी पढ़ाई डिस्टर्ब होगी। ये सब कुछ रीज़न्स हैं जिसकी वजह से युवा वोटिंग में पीछे पाया जा रहा है।
सुभोजीत, आपके क्या कहने हैं इस पे?
देखिए, जैसे कृति ने कहा, मैं एग्री करता हूँ और ये चीज़ हमारे अधिकतर के फैमिलीज़ में हमने देखा है कि वोट से रिलेटेड या वोट के रिगार्डिंग कोई बातें नहीं होती है। तो कैसे कोई जानेगा कि वोट का भी कोई सिस्टम होता है? बचपन से अगर हमें सिखाया जाए कि इस प्रक्रिया से वोट होती है, हर पाँच साल में हमें वोट करना, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, ये हमारा अधिकार है और ज़िम्मेदारी है, तो ऑब्वियसली जब आप 18 की उम्र में पहुंचोगे तो आपके अंदर वो अवेयरनेस ऑटोमेटिकली आएगी और आप वोट करने जाओगे। बट अधिकतर अधिकांश फैमिली में ये चीज़ देखा गया है कि इस चीज़ को लेके कोई बातें होती ही नहीं है, डिस्कशन में इस चीज़ को शामिल ही नहीं किया जाता। तो ये एक सबसे बड़ा कारण है कि लैक ऑफ अवेयरनेस के कारण युवा वोट नहीं करते हैं।
जी, आपने सही कहा, लेकिन फास्ट होना ज़रूरी है, लेकिन उसके साथ साथ अपने हमारा जो कर्तव्य है और ज़िम्मेदारी है एक देश के प्रति, उसको साथ में लेकर ही चलना चाहिए। कृति, जब हम दोस्त मिलते हैं तो बहुत तरीके का बात होता है, बहुत सारे इशू जो सोसाइटी में चलते रहते हैं, बहुत तरीके का बात होता है, लेकिन आपके ग्रुप में वोटिंग को लेकर क्या चर्चाएँ होती है?
हमारे फ्रेंड सर्कल में बहुत सारी बातें होती हैं, लेकिन वोटिंग को लेकर इतना ज़्यादा कुछ कोई कुछ लोग ज़्यादा अवेयर नहीं है। लेकिन फिर भी मैंने जैसे देखा है हमारे क्लासमेट्स हैं, हर तरह सबका अपना अपना सोचने का नज़रिया है। बहुत लोग इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा कंसर्न्ड हैं, कुछ लोग उतने कंसर्न नहीं हैं। लेकिन फिर भी जैसा मैंने मैं देख रही हूँ धीरे धीरे इस चीज़ को लेकर अवेयरनेस बढ़ रही है, क्योंकि अब हम इस उम्र में हैं कि हमें अपने फ्यूचर के बारे में सोचना है और जब तक अच्छी सरकार नहीं आएगी तब तक हमारा फ्यूचर भी सिक्योर नहीं होगा। तो धीरे धीरे ये अवेयरनेस बढ़ रही है और धीरे धीरे लोग इस चीज़ को लेकर कॉन्शियस हो रहे हैं।
सुभोजीत, आपके फ्रेंड्स ग्रुप में क्या बातें होती है वोटिंग को लेकर?
देखिए, हमारे दोस्त तो ज़्यादा अवेयर तो नहीं है, but election commission of India के द्वारा और झारखंड के द्वारा जो अवेयरनेस कैंपेन्स कराई जा रही है, जो रेगुलर रैलीज करवाई जा रही है, पत्रकारिताओं के द्वारा रैलीज करवाई जा रही है, अवेयरनेस कैंपेन करवाया जा रहा है, तो इससे हमारे फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा जागरूक हो रहे हैं। मैंने देखा है ये चीज़ कि जिनके पास वोटर कार्ड नहीं थे, इन कैंपेन्स के द्वारा वो भी आज वोटर कार्ड बनाकर वोट में हिस्सा लेने के लिए बढ़ चढ़ कर भाग ले रहे हैं। तो ये चीज़ बहुत अच्छा है इलेक्शन कमीशन के द्वारा कि सारे हमारे फ्रेंड सर्कल्स में जो जागरूक नहीं भी थे वो भी जागरूक हो रहे हैं और अब अपने ज़िम्मेदारी और अपना राइट्स को समझ के आगे बढ़ रहे हैं।
जी, ऐसा ही होता है, फर्स्ट टाइम उतना अवेयरनेस नहीं होते हैं, लेकिन फिर बाद में धीरे धीरे हो जाते हैं। कृति, पिछले इलेक्शन में देखा गया है शहरी की तुलना में ग्रामीण वोटर्स ज़्यादा थे, तो आपके हिसाब से इसकी क्या वजह हो सकती है?
देखिए, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और जो मेन रीज़न हो सकता है वो ये है कि ग्रामीण लोग जागरूक हैं। उन्हें पता है अगर उनकी जो बेसिक नीड्स है वो फुलफ़िल इसी तभी होगी जब वो अच्छी सरकार चुनेंगे। अगर अच्छी सरकार नहीं आएगी तो उनकी जो नीड्स हैं, जो हम हमारे लिए वांट है, वो उनके लिए नीड है। तो जो उनकी नीड्स है वो फुलफ़िल नहीं हो पाएँगी। हमारे शहरी इलाकों में लोगों के पास हर चीज़ है, लेकिन ग्रामीण इलाकों में लोगों को बहुत ही दिक्कत, बहुत ही प्रॉब्लम होती है कोई भी बेसिक चीज़ के लिए। बहुत जगह पानी नहीं मिलता, अलग अलग तरह के इश्यूज़ हैं। तो इसलिए उन्हें ये चीज़ का अहमियत पता है, इस चीज़ की अहमियत है उन्हें कि अगर हम अच्छी सरकार नहीं चुनेंगे, अगर हम वोट नहीं देंगे, तो जो उनकी नीड्स है वो फुलफ़िल नहीं होंगी। तो इसलिए मेरे हिसाब से ग्रामीण इलाकों में अर्बन से ज़्यादा वोटिंग की जाती है।
जी, वो लोग अपने प्रॉब्लम को लेकर उनको पता रहता है उनको क्या चाहिए, तो उनके एक वोट से कितना सारा चेंज आ सकता है सोसाइटी में, तो ये उनको अच्छे से मालूम होता है। सुभोजीत, आपका क्या कहना है?
मैं बिल्कुल अग्री करूँगा कृति से कि शहरी लोगों को में देखा गया है कि वोटिंग वाले दिन को छुट्टी घोषित कर दिया जाता है। वे अपने पर्सनल काम के लिए इस छुट्टी को यूज़ करते हैं। वे समझते ही नहीं कि इस वोट की कितनी अहमियत होती है उनके लाइफ में। वे एक वोट से अच्छी से अच्छी सरकार बनवा सकते हैं और गिरवा भी सकते हैं, बट ये अवेयरनेस उनमें नहीं है। उनको बनी बनाई चीज़ें मिल जाती है, इसीलिए वे इस चीज़ को सीरियसली लेते ही नहीं और वोट में जाते नहीं। ग्रामीण इलाकों में ये चीज़ देखा गया है कि लाइंस में लग करके वोट किए जाते हैं क्योंकि उन्हें ज़रूरत है बदलने की, डेवलप करने की। और डेवलपमेंट कैसे आएगी? न अच्छी से अच्छी सरकारें आने से, जो उनकी बातों को सुने, उनके मुद्दों को रखे और प्रगति और विकास की ओर ले जा सके।
उनको पता होता है कि उनको क्या बदलाव चाहिए और उनको सोसाइटी के लिए चाहिए बदलाव चाहिए।
जी बिल्कुल।
ग्रामीण में ज़्यादा रहते हैं, शहरी लोग तो सब कुछ उनके पास अवेलेबल रहता है तो उनको ये नहीं रहता है।
यस, मिल जाता है।
ठीक है। कृति, वैसे बहुत सारे कंट्रीज़ है जहाँ पे कुछ वर्ग के लोग जैसे माइनॉरिटीज़, वुमेन, आज भी उनको राइट नहीं मिला है वोटिंग करने का, जबकि हमारे देश में 18 वर्ष और उससे ऊपरी के सभी लोगों को इक्वल राइट है कि वो जाकर वोट दे, अपना सहभाग और अपना वोट करे। तो आपको जो लोग वोटिंग नहीं करते, आप उनको क्या मैसेज देना चाहेंगी?
जैसा मैंने पहले भी बताया, अगर हमें मौका मिला है और हम उसे यूज़ नहीं करते हैं तो फिर हमें आगे जाके कोई हक नहीं है कि हम जो भी सरकार आ रही है या जो भी हो रहा है हम उसके बारे में बुराई कर सकें। जैसा मैंने बताया, अगर मैं अपने दोस्तों के साथ जा रही हूँ, अगर मैं अपना ओपिनियन नहीं रखती हूँ, अगर मान लीजिए हम कहीं घूमने ही गए, कहीं घूमने का प्लान बन रहा है, हम तीन दोस्त हैं, हमें कहीं घूमने का प्लान बन रहा है, तो तीनों के अपने अपने ओपिनियन है कि मुझे यहाँ जाना है, तुम्हें यहाँ जाना है, सबका अपना अपना है, तो कोई एक जगह डिसाइड होता है। तो मान लीजिए अगर मेरा वहाँ जाने का मन नहीं भी है और मैं साथ में गई, तो मुझे समझ में तो आएगा और उन्हें समझ में तो आएगा कि अगर ठीक है ये हमने इस बार गलती कर दी, हम दूसरी बार दूसरी जगह जा सकते हैं जो हमें सही लगेगा, जो सही हो सकता है। तो अगर हम वोट देंगे ही नहीं तो हम समझेंगे कैसे कि क्या सही है क्या गलत है। इसलिए वोट देना ज़रूरी है। अगर हम वोट नहीं देते हैं तो अगर मान लीजिए अभी मैंने इन्हें इस पार्टी को, एक पर्टिकुलर पार्टी को वोट दे दिया जो मुझे सही लगा, और आगे जाकर जब उसकी सरकार बन गई तो वो नहीं समझ रहे हैं, जो मैं चाहती थी वो नहीं पूरी हो पा रही, तो मैं समझूँगी कि अ, मुझे किसे वोट देना है, क्या सही है क्या गलत है। और अगर मैं वोट देती ही नहीं हूँ तो मुझे तो ये समझ में ही नहीं आएगा। अगर मैं एग्ज़ाम अगर मैं एक क्लास में हूँ, मैं पढ़ रही हूँ, मैं एग्ज़ाम दूँगी तो ना मैं समझूँगी कि मुझसे कहाँ गलती हुई, कहाँ सही हुआ। मैंने पढ़ लिया, मैं एग्ज़ाम देने गई ही नहीं, तो मुझे क्या समझ में आएगा।
वैसे ही अगर हम वोट नहीं करते हैं तो फिर जो भी सरकार आती है हम उसके बारे में बुराई नहीं कर सकते, हमें कोई हक नहीं है कि हम उसकी बुराई करें। इसलिए वोट देना ज़रूरी है ताकि हम समझें कि जिस सरकार को हमने चुना है वो सही है या गलत है, जो हम चाहते हैं वो हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर नहीं हो रहा है तो अगली बार हम ऐसी सरकार को चुनें जो हम जो चाहते हैं वो चीज़ कर सके। अगर हम वोट देते ही नहीं है तो हमें ये समझ में ही नहीं आएगा। तो मेरे हिसाब से वोट देना बहुत ज़रूरी है और लोगों को आगे बढ़कर वोट देना चाहिए क्योंकि ये उनके भविष्य की बात है। सबको अपना फ्यूचर सिक्योर करने का, सब it is a basic need. तो सब चाहते हैं कि उनका फ्यूचर सिक्योर हो। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम एक अच्छी सरकार लाएँ जो हमारे देश को आगे बढ़ाए, जो हमें आगे बढ़ाए। इसके लिए एक अच्छी सरकार आना बहुत ज़रूरी है। इसलिए वोट देना मेरे हिसाब से बहुत इम्पोर्टेंट है।
सुभोजीत, आपका क्या कहना है?
आप ही के अच्छे के लिए, आप ही के डेवलपमेंट के लिए ये वोट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप एक वोट करेंगे तो आगे सरकारें अच्छी आएँगी और आपकी बातों को ऊपर रखेंगे और आपका प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगी। तो ऑब्वियसली आपको घर से बाहर निकल कर वोट करना चाहिए ही चाहिए। आपको कभी ये नहीं सोचना है कि मेरा एक वोट से क्या होगा, क्यों ही हम वोट करें, उस दिन को छुट्टी क्यों ना कर ले। इसलिए वोट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। वोट करेंगे तभी आप अपने हक, अपना मुद्दा, अपना सब चीज़ प्रॉब्लम्स आप रख सकते हैं आगे।
पार्टिसिपेट तो करना ही पड़ेगा।
पार्टिसिपेट करना होगा।
अगर नहीं पार्टिसिपेट करेंगे तो हम हमें कोई हक नहीं है जो हम गवर्नमेंट से सवाल करें जो क्या क्यों नहीं हुआ हमारे लिए।
बिल्कुल।
कृति, सुभोजीत, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।
मैं भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ दूरदर्शन का। मैं बहुत आभारी हूँ कि वो हमें हम युवा को इस मंच पर बुलाया और इस मंच पे हमें अपनी बात रखने का मौका दिया। बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं भी दूरदर्शन को थैंक्स कहना चाहूँगी कि उन्होंने मुझे एक मौका दिया कि मैं अपने थॉट्स को, जो हमारे यूथ हैं उनके थॉट्स को प्रेजेंट कर सकूँ और जो हमारे नीड्स हैं उनके लिए बोल सकूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारा एक एक वोट बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो हमारे समाज में बहुत से बदलाव ला सकते हैं और वोट डालना तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, तो क्यों ना हम इस लोकतंत्र के महापर्व में अपना योगदान दें और सब साथ में मिलकर मनाए चुनाव का पर्व गर्व के साथ, क्योंकि देश के लिए एक एक वोट है बहुत ही ज़रूरी, जो इस देश के प्रगति की ओर ले जाएगा। और इसी के साथ दीजिए मुझे इजाज़त और आप देखते रहिए दूरदर्शन।